दोस्तों, Aadhaar card को लेकर के गवर्नमेंट की तरफ से एक नया अपडेट आया है, जिसके बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। इसका जो लाभ है सभी आधार धारकों को मिलने वाला है। अब Aadhaar card आप सभी लोग जानते हो कि चाहे हमें कोई भी बैंक अकाउंट ओपन करना हो, किसी भी गवर्नमेंट स्कीम का हमें लाभ लेना हो, या फिर कहीं पर भी हमें अपनी आइडेंटिटी को साबित करना हो, तो वहां पर हम Aadhaar card का यूज़ करते हैं। से कुछ समय पहले गवर्नमेंट ने Aadhaar card में अपने जो डॉक्यूमेंट है अपडेट करने के लिए बोला था। 14 मार्च 2024 जो जिसकी लास्ट डेट थी वो बिल्कुल सर पर आ चुकी थी, लेकिन कई सारे लोगों ने अपने जो डॉक्यूमेंट है वो अपडेट नहीं किए थे। अब इसको लेकर के UIDAI की तरफ से अभी एक ट्वीट किया गया है, जो कि मैं ट्वीट आपको सबसे पहले तो दिखाता हूं। तो यहां पर आप देखोगे कि अभी करीब दो घंटे पहले आधार की तरफ से एक ट्वीट किया गया है, जिसमें कि बताया गया है कि Aadhaar card में डॉक्यूमेंट अपडेट करने का जो काम है आप आगे भी कर पाओगे, वो भी free में। यहां पर आप देखोगे कि 14 जून 2024 तक अभी Aadhaar card में डॉक्यूमेंट अपडेशन का जो काम है वो चलने वाला है। आप ऑनलाइन पोर्टल पर जा करके अपना पहचान का या फिर पते का कोई भी एक दस्तावेज अपलोड करके ये जो गवर्नमेंट की तरफ से कहा जा रहा है ये जो काम है आप कर सकते हो। तो यहाँ पर इसको लेकर के जो आपको डाउट है कि आपको ये काम करने की जरूरत है या नहीं है, तो इसको लेकर के मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आपको चेक करना है। पोर्टल पर इसका एक ऑप्शन दिया गया है। तो यहाँ पर सबसे पहले तो हम my Aadhaar dot U I D I dot G O V dot in पे आ जाएंगे। यहाँ पर Aadhaar card की कोई भी सर्विस को एक्सेस करने के लिए सबसे पहले तो आप सभी को लॉगिन करने के लिए बोला जाता है। तो यहाँ पर लॉगिन की टैब पे क्लिक करोगे, देन आप सभी को अपना जो 12 डिजिट का आधार नंबर है यहाँ पर एंटर करना है और कैप्चा कोड जो यहाँ पर दिखाया गया है ये कैपिटल स्मॉल जैसा भी है सेम वैसे ही आपको एंटर कर लेना है। और इसके बाद में आप सभी को यहाँ पर लॉगिन विद ओटीपी का जो ऑप्शन दिखाया गया है इस ऑप्शन पे हमें क्लिक करना है। तो हमारे मोबाइल फोन पर एक ओटीपी जाएगा, उसको हमें यहाँ पर एंटर करना है और यहाँ पर लॉगिन करे के ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर अभी आप देखोगे कि पुरानी ही डेट यहाँ पर अपडेट है, क्योंकि दो घंटे पहले अभी अपडेट आया है। तो अभी आप free में ये जो सर्विस है वो एक्सेस कर पाओगे। यहाँ पर कुछ समय के बाद में आप चेक करोगे तो नई जो डेट है यहाँ पर अपडेट हो जाएगी। तो यहाँ पर अगर आपको ये चेक करना है कि आपको अपने Aadhaar card में डॉक्यूमेंट जो अपडेट करने के लिए बोले जा रहे हैं वो अपडेट करने की जरूरत है भी या नहीं है, तो इसको लेकर के इस पोर्टल पर नीचे की तरफ आपको ऑप्शन दिखेगा आधार अपडेट हिस्ट्री का। इस ऑप्शन पे अगर आप टैप करोगे तो यहां पर आप सभी के सामने आपके Aadhaar card में जो भी रिसेंट अपडेशन हुए हैं वो यहां पर पूरी एक लिस्ट आ जाती है। यहां पर आपको यह भी देखने को मिल जाता है कि कार्ड बनने के बाद में आपने उस कार्ड के अंदर क्या-क्या चेंजेस कराए हैं, कब आपने बायोमेट्रिक चेंज कराया है, कब आपने डेमोग्राफिक अपडेट कराया है। तो बायोमेट्रिक के केस में यहाँ पर आप सभी को बता देता हूँ क्या होता है। तो बायोमेट्रिक वो होता है जब आप अपनी फिंगर या फिर आयरिस या फिर अपनी जो फोटो है वो अपडेट कराते हो। तो यहाँ पर आपको ये वेरीफाई करना है कि यहाँ पर ये जो अपडेशन हुए हैं जिसमें कि आपने डेमोग्राफिक जो अपडेट कराया है उसका जो ड्यूरेशन है वो चेक करना है कि यहाँ पर कोई भी डॉक्यूमेंट आपने उस अपडेट करने के लिए दिए होंगे तो यहाँ पर आपको फिर ये जो डॉक्यूमेंट अपडेशन का काम है वो करने की ज़रूरत नहीं है, अगर आपने साल दो साल के अंदर आपने काम किया हुआ है। आधार में कब कब क्या चेंजेस किए हैं जिससे कि आप डिसीजन ले सकते हो कि आपको Aadhaar card में डॉक्यूमेंट अपडेट करने की जरूरत है या नहीं है। तो आपका जो Aadhaar card है अगर 10 साल पहले जारी किया गया होगा या फिर Aadhaar card को बनाते वक्त उस समय आपके पास कोई आइडेंटिटी प्रूफ मौजूद नहीं था आपने प्रधान के जरिए या फिर नगर पालिका के जरिए कोई सर्टिफिकेट प्रमाणित करके अपलोड किया है तो आप अभी आकर के अगर डॉक्यूमेंट मौजूद है तो वो अपलोड कर सकते हो। यहाँ पर आधार में अगर आप लॉगिन करोगे तो यहाँ पर आप देखोगे कि पहले ही आपको डैशबोर्ड पर ये जो मैसेज है वो देखने को मिल जाता है। अगर ऐसा मैसेज आ रहा है तो आपको Document Update करना जरूरी होगा। यहाँ पर आप देखोगे बताया गया है कि your Aadhaar needs document update, kindly click here upload your proof of identity या प्रूफ ऑफ एड्रेस डॉक्यूमेंट। तो यहाँ पर दोनों ही डॉक्यूमेंट या फिर आप ये केवल एक डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हो। कैसे अपलोड करना है आगे मैं आपको दिखा देता हूं। और यहां पर हमें जो पहला ऑप्शन दिखाया गया है Document Update करने का, इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहां पर आपको बताया गया कि इस प्रोसेस के जरिए आपके Aadhaar card में कोई करेक्शन नहीं होगा। तो जाहिर सी बात है हम Document Update कर रहे हैं, केवाईसी करने के लिए हम नेक्स्ट करेंगे। यहाँ पर भी प्रोसेस फ्लो में हम नेक्स्ट करेंगे। हमें अपनी जो डिटेल्स है देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आई वेरीफाइड दैट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, नेक्स्ट करेंगे। Then आप देखोगे कि हमारे सामने Document अपलोड करने का जो पेज है वो आ चुका है। तो यहाँ पर आप सभी को अपलोड करने के लिए सबसे पहले तो select valid supporting document tab पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर कई सारे डॉक्यूमेंट दिखाए गए हैं, जैसे कि आप अपना ड्राइविंग लाइसेंस, पासपोर्ट, अपना पहचान पत्र दे सकते हो, किसान पासबुक दे सकते हो। इसी के साथ में आप देखोगे कि ढेरों ही डॉक्यूमेंट यहाँ पर लगाए जा सकते हैं। अब सारे डॉक्यूमेंट का जो नेम है मैं नहीं गिनाऊंगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप जा करके देख सकते हो। तो यहाँ पर हम इसको सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर बताया गया है कि आपका जो फोटो है वो क्लियर होना चाहिए, जो भी डॉक्यूमेंट आप स्कैन कर रहे हो तो ओके करेंगे। यहाँ पर view and detail upload document की टैब पे क्लिक करेंगे, कंटिन्यू टू अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप अपने मोबाइल के कैमरे से फोटो को कैप्चर कर सकते हो या फिर फाइल को जहां पर भी आपने सेव करके रखा है आप कुछ इस तरीके से सिलेक्शन कर सकते हो। इसके बाद में एड्रेस प्रूफ के सेक्शन में आना है। यहाँ पर आप देखोगे कि आपको दूसरा भी Document अपलोड करने का ऑप्शन दिया गया है। अगर आपके पास दूसरा डॉक्यूमेंट मौजूद है तो यहाँ पर एड्रेस के भी डॉक्यूमेंट आप अपलोड कर लोगे। तो यहाँ पर कई सारे डॉक्यूमेंट दिए गए हैं, राशन कार्ड भी दिया जा सकता है। तो जैसे कि राशन कार्ड हम देना चाहते हैं, ई राशन कार्ड भी लग सकता है। यहाँ पर हम ओके करेंगे। यहाँ पर सारे ही डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करने के बाद में आई हेयर बाय गिवन कंसेंट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, नेक्स्ट करेंगे तो आप सभी के सामने पेमेंट करने का जो ऑप्शन है वो आ जाएगा। अब जैसा कि आप सभी को पता है कि अभी ये जो काम है वो free में हो रहा है, आपको कोई भी पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं है। तो आप सबमिट करोगे तो आप सभी के सामने आपकी जो रिसिप्ट है वो जनरेट होकर के आ जाएगी, जिसमें कि आपका जो एस आर एन नंबर है वो भी दिया गया है। अब यहाँ पर ये जो एस आर एन नंबर दिया गया है इसके थ्रू आप अपना जो करंट स्टेटस है वो एप्लीकेशन का जान सकते हो। आप डैशबोर्ड पर आओगे तो यहाँ पर आप सभी लोगों ने जितनी भी रिक्वेस्ट दर्ज कर रखी होंगे उनका जो करंट स्टेटस है देखने को मिल जाएगा। जैसे आप टाइप करोगे तो यहाँ पर अगर आपके जो डॉक्यूमेंट है वो अप्रूव हो चुके हैं तो यहाँ पर आप सभी के जो Aadhaar card में आपके जो डॉक्यूमेंट है वो अपलोड हो चुके होंगे, आपकी जो केवाईसी है वो सक्सेसफुली हो चुके होंगे। तो इस तरीके से आप सभी लोग इस पोर्टल पर आकर के अपने जो डॉक्यूमेंट है वो अपडेट कर सकते हो। बाकी आज का वीडियो आप लोग को कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना। चैनल पे अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना और हम मिलते हैं ऐसे ही एक नए वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।